A very warm welcome to all the aspirant of library and information science. सभी विद्यार्थियों का स्वागत है जो भी Library science से BLIS, CLIS से MLIS कर रहे हैं, कर चुके हैं, या आप में से कई सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। तो स्टूडेंट एक बार चैनल का जो प्लेलिस्ट है वहाँ ज़रूर विजिट करें और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें और अपने दोस्तों में शेयर कर दें ताकि उन तक भी lecture का जो नोटिफिकेशन है वो पहुँच सके। तो जैसे कि आप लोग का एग्ज़ाम जो है वो स्टार्ट हो चुका है Library science का, तो हालांकि IGNOU के सारे एग्ज़ाम स्टार्ट हो चुके हैं, बट क्योंकि हम Library science पे फोकस करते हैं तो उन्हीं के बारे में बताएंगे इस वीडियो में। तो इसमें हम MLIS का जो lecture है वो कवर करवाने वाले हैं, जिसका Paper Cord है MLII 101 information source system and services, जिसके हम most important, the most important question जो है इसमें कवर करवाएंगे। और ये Short Questions का सीरीज़ है, इससे पहले हमने लॉन्ग क्वेश्चन का डाल दिया है, अगर आपने वो वाला नहीं देखा है तो ऊपर आई बटन पे क्लिक करके वो भी देख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, जिसमें लिस्ट ऑफ यहाँ पे Short Questions है, 300 वर्ड्स में आपको लिखना होता है। तो सारे ही इंपॉर्टेंट है, अगर सारे आपने कर लिए तो आपके 30 नंबर जो हैं आपके कहीं नहीं जाने वाले। तो ये Short Questions के जो नंबर हैं आपको कहीं नहीं जाने वाले, ये तो आप कर ही लेंगे। तो यहाँ पे देखिए पहला क्वेश्चन है यहाँ पे हाउस जनरल। हाउस जनरल से आप क्या समझते हैं? मशीन ट्रांसलेशन, वेब इंटरमीडिएटरी। देखिए वन वर्ड वाले होते हैं क्योंकि यहाँ पे आपको इसको शॉर्ट नोट लिखना होता है, तो इसमें ज़्यादा एक्सप्लेनेशन हम नहीं दे पाएंगे आपको। यहाँ पे जब आप करने बैठेंगे तो आपको ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे दिखने को मिल जाएगी जो स्टडी मटेरियल है आपके पास, और वहाँ से आप करके आसानी से इसको मतलब लिख सकते हैं एग्ज़ाम में। तो इनमें से जो भी है ये सारे ही इंपॉर्टेंट है, ऑलमोस्ट सारे बहुत इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन। और जो बहुत इंपॉर्टेंट जैसे कि हाउस जनरल हो गया, या फिर यहाँ पे जे गेट हो गया, यहाँ पे फोर्थ वाला हो गया, इनविजिबल कॉलेज हो गया, कोडा को डेटा हो गया, ये सारे बहुत इंपॉर्टेंट है। मशीन ट्रांसलेशन ये भी इंपॉर्टेंट है, तो इनको आप अच्छे से कर लें जो इंपॉर्टेंट है। हालांकि सारे इंपॉर्टेंट है, पर the most important मैं आपको साथ में बताता चलूँगा। जैसे bibliography control of translation, mass media very important, फिर या ADONIS, ये भी आप इसको भी कर लेना। फिर आ गया टेंथ वाला जो कि है newsletter as information product, newsletter as a information product पे आपको शॉर्ट नोट लिखना है। A G R R I S, A G R I S पे आपको शॉर्ट नोट लिखना है। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे 12 है निसैट पे, निसैट भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ये बार बार आता है।
एफ आई डी पे आपको लिखना है। और फोर्टीन है टेक्निकल इंक्वायरी सर्विस, फिफ्टीन है internet agent, internet agent very important, newsletter very important, trend report ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। ये सारे जो है ना ये लगातार पूछे गए हुए यहाँ पे क्वेश्चन है जो कि आपको देखने को मिलेंगे एग्जाम में। फिर है साइटेशन एनालिसिस, साइटेशन एनालिसिस भी बहुत पूछा जाता है। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है media person as a source of information, कैसे मीडिया पर्सन जो है एक्ट करते हैं as a source of information, very important. फिर ट्वेंटी है agent, agent technology, agent technology ये भी आता है। IFLA, IFLA भी बहुत पूछा जाता है। तो जितने भी ऑर्गेनाइजेशन हैं इनसे भी आता है, UNESCO हो गया, IFLA हो गया, तो इन सब से भी क्वेश्चन बहुत पूछे जाते हैं इन वाले एग्जाम में। ट्वेंटी टू है इंफॉर्मेशन इंटरमीडिएटरी, इंफॉर्मेशन जो इंटरमीडिएटरी होता है उसके ऊपर आपको शॉर्ट नोट लिखना है, इससे भी क्वेश्चन आपको देखने को एग्जाम में ज़रूर मिलेंगे। फिर है technological gatekeeper, very important, ये क्वेश्चन तो स्टार मार्क लगा लें, ये हमेशा ही पूछा जाता है। उसके अलावा आपको ट्वेंटी फोर हो गया electronic newsletter, electronic newsletter क्या होता है, ऊपर मैंने आपको यहाँ पे ये भी बताया था, न्यूज़ लेटर से भी एक क्वेश्चन सेपरेट आता है और इलेक्ट्रॉनिक न्यूज़ लेटर से भी आ सकता है। फिर हो गया twenty five machine translation, machine में जो ट्रांसलेशन होता है उसके ऊपर आपको शॉर्ट नोट लिखना है। ट्वेंटी सिक्स है इंफॉर्मेशन फिल्टर, फिल्टरर्स जो होते हैं उनके बारे में आपको लिखना है। ट्वेंटी सेवन है डेटाबेस इंटरमीडिएटरी, डेटाबेस इंटरमीडिएटरी का क्या मतलब होता है, इस पर शॉर्ट नोट लिखना है आपको। फिर ट्वेंटी एट हो गया technical inquiry service, technical inquiry service जो होती है उसके ऊपर आपको शॉर्ट नोट लिखना है। UNESCO जैसे मैंने ऊपर ही बताया था, UNESCO से के ऊपर भी आपको शॉर्ट नोट लिखने का आता है। साइबर मीडिया हो गया, वेब इंटरमीडिएटरी हो गए, या फिर मास मीडिया हो गया। तो इसमें इसमें से भी अगर मैं आपको बाय यहाँ पे मतलब सेलेक्ट करके बताऊँ तो ये थर्टी सेकेंड वाला है, बहुत इंपॉर्टेंट है, थर्टी टू है या थर्टी नाइन, ट्वेंटी नाइन है, और उसके अलावा यहाँ पे ट्वेंटी सेवन है और उसके अलावा ट्वेंटी फाइव है। इलेक्ट्रॉनिक न्यूज़ न्यूज़ लेटर या फिर न्यूज़ लेटर मतलब सिंपली इससे भी आता है। ट्वेंटी थ्री हो गया, IFLA हो गया, या फिर यहाँ पे media as a source of information person हो गया, trend report very important, newsletter हो गया, इंटरनेट एजेंट हो गए, या फिर यहाँ पे निसैट हो गया, या फिर आपको ऊपर यहाँ पे newsletter as a information product, यहाँ पे देखिए इससे तो क्वेश्चन आपको ज़रूर देखने को मिलेगा। मास मीडिया हो गया, या फिर invisible college, J gate very important, web intermediaries हो गए, हाउस जनरल, मशीन ट्रांसलेशन, ये सब जो है कुछ द मोस्ट, इसमें से भी मैं अगर छाट के बताया तो इन सबको आप नोट कर लें और इनको भी कर लेंगे तो आपका कहीं नहीं जाने वाला। जो आपका जो तीन सौ नंबर तीन सौ जो तीन सौ वर्ड में जो लिखना होता है वो वाला आप तो कर ही लेंगे, जो सेकंड पार्ट होता है। तो आई होप आपको सारे जो क्वेश्चन है वो समझ में आ गया होगा, और कोई भी डाउट हो प्लीज़ करके कमेंट बॉक्स में ज़रूर करें। तो मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में किसी अलग टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।